हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? Welcome to logistic chemistry. बच्चा वंस अगेन thank you मुझे मोटिवेट करने के लिए, मेरे चैनल को इतना प्यार देने के लिए। आप अपना प्यार मुझे आगे भी ऐसे ही देते रहिएगा ताकि मैं ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस अपलोड करूं और आपको भी ज़्यादा से ज़्यादा उस चीज़ का बेनिफिट मिले। आप अपने फ्रेंड्स के साथ भी मेरी वीडियोस को शेयर कीजिए, अगर आपको अच्छी लग रही हैं तो कमेंट ज़रूर कीजिए बच्चा, ताकि मुझे अच्छा लगे कि हाँ आप लोगों को मेरी वीडियोस अच्छी लग रही हैं। और अगर आपको लगता है कि कोई टॉपिक आपको ज़्यादा टिपिकल लग रहा है किसी भी चैप्टर का राजे, तो आप प्लीज़ उसको कमेंट बॉक्स में शेयर कीजिए कि मैम इस टॉपिक पे प्लीज़ वीडियो बनाइए, तो मैं उस टॉपिक पे वीडियो अपलोड करूँगी। तो बच्चा हमने अपना ग्रेविटेशन चैप्टर स्टार्ट किया हुआ था, जिसमें मैंने आपको बताया था ग्रेविटेशन होता क्या है। जो मेरा लास्ट लेक्चर था उसमें हमने यही पढ़ा था कि ग्रेविटेशन होता क्या है। तो ग्रेविटेशन क्या था, मैं आपको एक बार थोड़ा सा रिवाइज करा देती हूँ कि ग्रेविटेशन क्या था बेटा। दो ऑब्जेक्ट्स जब किसी फोर्स के साथ एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं तो उनके बीच में जो फोर्स होता है उसको हम क्या बोलते हैं? Gravitational force. जिस फोर्स से वो एक दूसरे को अपनी ओर खींचते हैं, that force is gravitational force, है ना। तो उसके बाद हमने एक universallawofgravitation भी पढ़ा था कि जो इस यूनिवर्स में हर बॉडी जो जितने भी ऑब्जेक्ट्स हैं वो एक दूसरे को अपनी ओर अट्रैक्ट करते हैं, ठीक है। तो जो उनका फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो किस पे डिपेंड करता था? डायरेक्टली प्रोपोर्शनल था उनके मासेस के एंड इनवर्सली प्रोपोर्शनल था distance between them, square of the distance between them, है ना। हम लोगों ने ये पढ़ा था ना राजे कि F is equal to G M1 M2 by R square, ये हम लोगों ने पढ़ा था, G M1 M2 by R square। इस पे जो ये फोर्स था डिपेंड करता था। और बाद में हमने जब प्रोपोर्शनैलिटी साइन हटाया था तो हमने एक G लगाया था, that is universal gravitational constant, है ना। तो इस G की वैल्यू क्या होती थी, ये भी फिक्स है, that is 6.67 into 6.67 into 10 raise to power -11। Unit क्या थे बच्चा इसके? Newton metre square per kg square, है ना। हमने इसके यूनिट्स भी मैंने आपको निकाल के दिखाए थे कि कैसे निकलते हैं। तो यहाँ तक आपको, अगर आपने मेरा लास्ट लेक्चर देखा है तो आपको अच्छे से क्लियर होगी ये चीज। बट जिन बच्चों ने अभी तक लास्ट लेक्चर मेरा नहीं देखा है तो बच्चा प्लीज ऊपर आपको आइकन दिख रहा होगा, आई दिख रहा होगा, प्लीज उसको प्रेस कीजिए ताकि आप मेरे पहले वाले लेक्चर को देख सकें। बाकी उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाला हुआ है, तो आप वहां से भी डायरेक्ट लिंक ओपन करके भी देख सकते हैं, ठीक है। तो बच्चा आज हमारा नेक्स्ट टॉपिक है gravitational force between two different size of object, कि दो डिफरेंट साइज के अगर हम ऑब्जेक्ट लें तो उनके बीच में gravitational force क्या होगा।
ठीक है, तो बच्चा इसका मतलब क्या है कि टू डिफरेंट साइज मतलब एक ऑब्जेक्ट छोटा भी हो सकता है, बड़ा भी हो सकता है, दोनों सेम साइज भी हो सकते हैं, दोनों बड़े भी हो सकते हैं। तो उनको लेके हमने एग्जाम्पल्स लेके हमने बताना है कि उनके बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कैसी होगी। कैसी का मतलब ज्यादा होगी, कम होगी, मीडियम होगी, कैसी होगी। ठीक है, तो आज हम वो पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम अपने छोटे ऑब्जेक्ट्स लेके चलते हैं, जैसे हमने लास्ट लेक्चर में किया था। दो मैंने आपको पेन और डस्टर और मार्कर लेके एग्जाम्पल दिया था, या फिर हमने वो गन वाला एग्जाम्पल लिया था, गन और डस्टर लेके किया था एग्जाम्पल। तो पहले हम वो उसकी बात करते हैं। तो बच्चा मान लो हम दोबारा उसी पे आते हैं। मान लो मैंने क्या लिया है, ये ली थी मैंने gun, this is a pen, again I am telling you, तो गलत मत लेना, and this is a duster, है ना। तो हमने क्या किया था बच्चा, हमने इन दोनों के बीच में जी निकाला था। कैसे निकाला था मैं दोबारा आपको बता देती हूँ एक बार। मैंने क्या लिया था कि मैंने मान लो बेटा इसका जो मास है वो है m1, इसका मास है m2, और इनके बीच में डिस्टेंस जो है वो है r। और let it be कि सॉरी let कर लो आप कि इन दोनों का जो मास है वो इक्वल है, that is 1 kg। मान लिया मैंने m1 is equal to m2, that is 1 kg, ठीक है। और इनके बीच का जो डिस्टेंस है वो भी क्या है, 1 मीटर। मैंने मान लिया है बच्चा, मैं दोबारा बता रही हूं कि इस गन का मास भी 1 kg है, इस डस्टर का मास भी 1 kg है, और इन दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है वो 1 मीटर है, ठीक है। तो अकॉर्डिंग टू जो हमने universallawofgravitation किया है उसके अकॉर्डिंगली क्या होता था, F is equal to G m1 m2 by r square। अब सारी वैल्यूज इसमें पुट करो। F is equal to G क्या होता है 6.67 into 10 raise to power -11। मैं इसको थोड़ा ऊपर लिखती हूँ, वेट अ मिनट। यहां देखो G m1 m2 by r square, F is equal to G m1 m2 by r square, ठीक है। अब वैल्यूज पुट करो, G is equal to 6.67 into 10 raise to power -11 into m1 1 है, m2 1 है, ये 1 1 है ना, और r मेरे पास कितना है वो भी 1 है, तो ये भी कितना आ जाएगा 1। तो फोर्स कितना है मेरे पास 6.67 into 10 raise to power -11 newton. तो आप खुद देख लो ये फोर्स कितना कम है, कम है ना। तो इसका मतलब हम यहां से क्या कह सकते हैं ताकि जो ऑब्जेक्ट्स का मास, मैंने आपको यही बोला था कि ये दोनों ऑब्जेक्ट्स का मास कम है, है ना, 1 kg है सिर्फ। तो पर हमने पहले पढ़ा है कि हर ऑब्जेक्ट एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं, तो इन दोनों के बीच में भी अट्रैक्शन होनी चाहिए, होनी चाहिए ना। बट मुझे इनके बीच की अट्रैक्शन दिख नहीं रही। आपको दिख रहे हैं क्या ये मोशन में? आपको दिख रहे हैं क्या कि ये गन इसकी तरफ अट्रैक्ट हो रही है, ये डस्टर इसकी तरफ अट्रैक्ट हो रहा है? नहीं। क्यों? क्योंकि इनके मास कम होने की वजह से इनमें फोर्स ऑफ अट्रैक्शन भी बहुत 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 कम है, जिसको हम मेजर ही नहीं कर सकते, जो हमें विजिबल ही नहीं होती, जिसके कारण हमें इनका ऑब्जेक्ट्स का मोशन जो है वो दिखाई ही नहीं देता, है ना। तो हम इसका मतलब वेरियस ऑब्जेक्ट्स जो हैं इन अर्थ पे वो एक दूसरे को कॉन्स्टेंटली अट्रैक्ट कर रहे हैं, लेकिन जरूरी नहीं कि उनके अंदर मोशन हो ही हो। क्यों? क्योंकि उनके वो किस पे डिपेंड करता है? उनके बीच के gravitational force के ऊपर। gravitational force अगर बहुत कम है तो हमें उन ऑब्जेक्ट्स के बीच में जो मोशन है वो दिखाई नहीं देगा। क्लियर है ये चीज? क्लियर है बच्चा? होप क्लियर होगी। चलो नेक्स्ट, अब हम एग्जांपल ये तो मैंने लिया कि जब दोनों का मास ही कम था, what about अगर एक ऑब्जेक्ट हम ऐसा लें जिसका मास बहुत ज्यादा हो और दूसरा ऑब्जेक्ट हम ऐसे लें जिसका मास बहुत कम हो, उस केस में क्या होगा? बता सकते हैं आप? थोड़ा दिमाग लगाओ, उस केस में क्या होगा? मैं तो कराऊंगी ही, आप भी तो थोड़ा दिमाग लगाओ। चलो चलो फिर मैं आपको बताती हूँ, हम देखते हैं। अब इसको उठा देते हैं हम यहाँ से और हम अपने नेक्स्ट एग्जाम्पल पे चलते हैं। हमने अभी पढ़ा था पिछले लेक्चर में कि जो अर्थ है वो बहुत फोर्स के साथ किसी ऑब्जेक्ट को अट्रैक्ट करती है, सही है। लाइक हम कोई चीज ऊपर फेंकते हैं तो वो नीचे क्यों आती है भाई? सोचा कभी किसी ने? नहीं सोचा। बस इतना पता है कि हम ऊपर फेंकेंगे तो वो नीचे ही आएगी, बट ये नहीं सोचा कि क्यों आएगी। तो आज से सोचना शुरू करो। ऐसी ऐसी जो चीजें होती है ना साइंस में, लॉजिकल सी, उन पे सोचा करो, उन पे दिमाग लगाया। जो साइंटिस्ट लोग थे वो भी कोई, हाँ, अगर वो भी हमारी तरह होते तो आज तो भाई फिर सब अनपढ़ ही होते, है ना। उन्होंने अब जो न्यूटन था, देखो पेड़ के नीचे बैठा, उसने सोचा कि भाई ये जो एप्पल है वो नीचे ही क्यों गिरा, ऊपर क्यों नहीं चला गया, है ना। तभी तो उसने देखो gravitational force की डिस्कवरी की, है ना, अपने लॉ, ये यूनिवर्सल lawofgravitation दिया, है ना। तो बच्चा यही सेम चीज तुम भी सोच के देखो अब कि जब कोई एक ऐसा ऑब्जेक्ट लो जो बड़ा हो साइज में और एक ऐसा ऑब्जेक्ट लो जो छोटा हो, है ना। या तुम अब मुझे इसका आंसर दो कि हम जब कोई चीज ऊपर फेंकते हैं तो वो नीचे ही क्यों आती है? अब तो हमें क्लियर हो जाना चाहिए। हाँ, क्यों? क्योंकि वो उसके मासेस पर डिपेंड करती है। अगर कोई ऑब्जेक्ट अर्थ का मास बहुत ज्यादा है, ऑब्जेक्ट का मास बहुत कम है, अब अर्थ के कंपैरिजन में इसका मास बहुत कम है, जब मैं इसको ऊपर फेंकूंगी तो नीचे ही आएगी। क्यों? क्योंकि अर्थ का मास ज्यादा है तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज्यादा है, तो उसको ज्यादा फोर्स से अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगी, और जब मैं इसको ऊपर फेंकूंगी तो अर्थ उसको अपनी तरफ अट्रैक्ट करके नीचे ले आएगी, है ना। तो चलो अब चल लेके चलते हैं, हम देखते हैं कि फोर्स कितना होगा, है ना। हम फोर्स की वैल्यू निकालते हैं।
मान लो बच्चा मेरे पास एक बॉल है जिसका मास है 1 kg, ठीक है, जो अर्थ पे पड़ी है, ठीक है। हमने फोर्स ऑफ ग्रेविटेशन बच्चा कैलकुलेट करना है अर्थ और बॉल के बीच में कि अर्थ कितने फोर्स ऑफ अट्रैक्शन से बॉल को अपनी तरफ खींचेगी। या आप ये ले लो, पेन ले लेते हैं हम इसकी जगह, हमने पेन लिया है ना तो हम पेन ही ले लेते हैं, गन ले लेते हैं, पेन ले लेते हैं, ठीक है। तो पेन का जो मास है वो मान लिया मैंने 1 kg, वो ग्राउंड पे पड़ी है, ठीक है। तो ये तो हो गया mass of pen. Mass of earth कितना होता है, इसको ध्यान ही रखना बच्चा, 6 into 10 raised to power 24 kg, ठीक है। और आर कितनी होती है अर्थ की, रेडियस कितनी होती है अर्थ की, ये भी आपको ध्यान रखना है, that is 6.4 into 10 raised to power 3 kilometre. Clear है। और जी की वैल्यू क्या होती है ये हमको पता ही है, हमने पिछले लेक्चर में निकाली है, 6.7 into 10 raised to power -11 newton metre square per kg square. Clear है। अब निकालो एफ। एफ क्या होता है मेरे पास, G M1 M2 by R square, है ना। तो M1 मेरे पास क्या है, इसको मैंने M1 मान लिया, इसको मैंने M2 मान लिया, ठीक है। तो mass of earth is M1 and mass of pen is a M2, ठीक है। अब देखो इसमें सारी वैल्यूज पुट करो, पर एक बार ध्यान रखना, हमें जो ये रेडियस है ये, सॉरी कहाँ गई ये नहीं, किलोमीटर में दी है, इसको मीटर में कन्वर्ट करो। तो अगर किलोमीटर को मैंने मीटर में कन्वर्ट करना है तो I have to multiply it by 1000, मुझे 1000 से मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी। तो 3 10 raised to power 3 पहले से था, 3 जीरोस और लग गई, तो कितना हो गया 6.4 into 10 raised to power 6। ये मेरे पास आई है अब मीटर में, ये मेरे पास जो आई है अब वो मीटर में आई है, ठीक है। 6.4 10 raised to power 3 पहले से था, 1000 से मैंने मल्टीप्लाई किया, now it is 6.4 into 10 raised to power 6 metre, ठीक है। 3 and 3 6 हो गई। ये तो क्लियर होगा, ये तो यार बेसिक सा मैथ है, इसको तो तुम लोग कर ही सकते हो, मैथ्स में तो तुम लोग वैसे ही सब इंटेलिजेंट होते हो, ठीक है। तो अब आगे देखो, अब वैल्यूज पुट करो बच्चा सारी। अगर मैं इसमें सारी वैल्यूज पुट करूं then 6.7 जी की value into 10 raised to power -11, then mass of earth is 6 into 10 raised to power 24, 6 into 10 raised to power, sorry एक मिनट, 6 into 10 raised to power 24। Clear है? Now mass of pen is 1 kg upon r square. R square मेरे पास क्या है? 6.4 into 10 raised to power 6 की 6 का स्क्वायर। तो बच्चा अब आप इसको कैलकुलेट करके देख लेना। अब ये बेसिक सा मैथ है तो मैं ये आपको कैलकुलेट करके नहीं दिखा रही हूँ कि अब इसकी वैल्यूज मैं आपको, क्योंकि मुझे साइंस पढ़ाना है ना, तो मैं मैथ्स नहीं कराऊंगी आपको। तो ये जर्नल सी कैलकुलेशन है, बिल्कुल इजी सी। पहले आप 10 raised to power solve कर लो, ये आ गया 10 raised to power 12, 24, 10 raised to power -11, इनको सोल्व कर लो, then general जो न्यूमेरिकल्स वैल्यू है उनको सोल्व कर लो। तो मेरे पास बच्चा F कितना आ जाएगा, F मेरे पास आ जाएगा यहाँ से, जब मैं ये सारी वैल्यूज कैलकुलेट करूंगी then F comes to 9.8 newton. तो अब आप खुद देख लो क्या ये अट्रैक्शन कम है? नहीं, this attraction is more than जब हमने स्मॉल साइज मासेस लिए थे, जब हमने सिर्फ डस्टर और पेन की बात की थी तो उस केस में मेरी वैल्यू आ रही थी 6.7 into 10 raised to power -11 newton, but now this is 9.8 newton. तो जब कोई एक ऑब्जेक्ट बड़ा होगा और एक ऑब्जेक्ट छोटा होगा तो उस केस में मेरी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन मुझे शो होगी, मोशन दिखेगा। तभी जब मैं कोई ऑब्जेक्ट ऊपर से नीचे फेंकती हूँ, सॉरी, जब कोई ऑब्जेक्ट मैं ऊपर फेंकती हूँ तो वो नीचे ही आता है। किसकी वजह से आई है? जो पेन है मेरे पास, जब मैंने ऊपर फेंका तो नीचे आया, क्यों आया? क्योंकि अर्थ का मास बहुत ज्यादा था एंड पेन का मास बहुत कम था, जिसकी वजह से अर्थ ने पेन को अपनी तरफ अट्रैक्ट किया और हमें वो उसका मोशन दिखा, है ना। सो सिंपल ना। तो तुम अब इजीली बता सकते हो, जब दो ऑब्जेक्ट्स हम लेंगे जिनका मास बहुत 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 कम होगा तो उनकी अट्रैक्शन भी बहुत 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 कम होगी, मुझे उनका मोशन नहीं दिखाई देगा। बट अगर मैं एक ऑब्जेक्ट ज्यादा मास का ले रही हूँ, लाइक अर्थ ले रही हूँ, और एक ऑब्जेक्ट कम मास का ले रही हूँ, तो वहां मुझे अट्रैक्शन शो होगी, ठीक है। तो अब देखो बच्चा, अब हमने ये भी कर लिया कि जब दो स्मॉल साइज की होंगी, जब हमने स्मॉल साइज के ऑब्जेक्ट लिए तो उनमें अट्रैक्शन कैसी होगी, मोशन दिखेगा नहीं दिखेगा। जब हमने एक ऑब्जेक्ट ज्यादा मास का लिया, एक स्मॉल मास का लिया, तो उनमें अट्रैक्शन जो होगी वो कैसी होगी। Now we will talk about जब दोनों मासेस जो होंगे वो बहुत ज्यादा होंगे। दो ऑब्जेक्ट हम ऐसे ले रहे हैं जिनका मास बहुत ज्यादा है दोनों का ही। लाइक अगर मैं अर्थ ले लूं और मैं क्या ले लूं, मून ले लूं, अर्थ ले लूं या सन ले लूं, दोनों का मास जो हो गया अब इस केस में ज्यादा हो गया ना, तो उस केस में अट्रैक्शन क्या होती है वो हम निकाल के देखते हैं। Let's do. तो हमने पहले अभी मैंने आपको दिखाया है कि मेरे पास जो मास ऑफ अर्थ है, मास ऑफ अर्थ M1 वो मैंने अभी आपको पिछले क्वेश्चन में लिखवाया था, क्या होता है वो 6 into 10 raise to power 24 kg, ठीक है। अब मैंने दूसरा मास ले लिया मून का बेटा, उसको मैंने मान लिया M2। Moon का मास होता है 7.4 into 10 raise to power 22 kg, clear है। इन दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है that is are, वो कितना है बच्चा मेरे पास 3.84 into 10 raise to power 5 kilometre. Clear है, अर्थ और मून के बीच का डिस्टेंस। Now kilometre है तो इसको मीटर में कन्वर्ट करके लिख लो, क्या होगा मेरे पास 3.84 into 10 raise to power 5 into 10 raise to power 3, 1000 को मैंने 10 रेज टू पावर 3 लिख लिया, तो this comes to be 3.84 into 10 raise to power 8 metre. Clear है। नाउ चलो फोर्स निकालो इनके बीच में, G M1 M2 by R square, तो क्या होगा मेरे पास 6.7 into 10 raise to power minus 11 G M1 6 into 10 raise to power 24। Now M2 that is 7.4 into 10 raised to power 22. Now R क्या है मेरे पास, R क्या है बच्चा 3.84 into 10 raised to power 8 का स्क्वायर। तो बच्चा अब जब इस वैल्यू को आप कैलकुलेट करते हो, कैलकुलेट करके देख लेना, अगर कैलकुलेशन में प्रॉब्लम आए तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताना, फिर मैं आपको यहाँ साइंस के साथ साथ मैथ्स भी समझाऊंगी, ठीक है। मैं आपको बताऊंगी कि कैसे कैलकुलेट करके ये वैल्यू आई है, बट आप एक बार खुद ट्राई जरूर करके देखना कितनी आई, ठीक है। तो बच्चा ये आती है मेरे पास, ये आता है मेरे पास 2.01 into 10 raise to power 20 newton. तो अब आप खुद देख लो कि कितना ज्यादा फोर्स है ये, किस अमाउंट में जो अर्थ और मून का बीच है जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन हो रही है। यही रीजन है बच्चा कि जो मून होता है वो अर्थ के अराउंड रिवॉल्व करता है, ठीक है। जो अर्थ है इस फोर्स के साथ मून को अट्रैक्ट करती है और यही फोर्स की वजह से जो मून है अर्थ के चारों तरफ घूम रहा है, ठीक है। तो अब आप खुद देख लो कि कितनी लार्ज वैल्यू है, जो हमने अर्थ और पेन के केस में की थी उससे कई गुना ज्यादा है, है ना। और जो हमने दो ऑब्जेक्ट सिंपल से लिए थे, जिनका जो हमने डस्टर और पेन की बात की थी, उनका मास तो बहुत कम था, तो उस कंपैरिजन में तो ये बहुत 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 ज्यादा वैल्यू है। तो इससे हमें ये क्लियर हो गया कि जो ग्रेविटेशन फोर्स है राजे, वो साइज पे डिपेंड करता है, है ना, कि हम साइज कैसे ले रहे हैं। अगर हमारे पास दोनों ही स्मॉल ऑब्जेक्ट्स हैं तो उनके बीच का फोर्स बहुत कम होगा, तभी हमें मोशन दिखाई नहीं देता, ठीक है। जब हमने एक ऑब्जेक्ट बड़ा लिया, एक छोटा लिया, तो वहां हमें मोशन दिखाई दे रहा है कि मैं पेन ऊपर फेंक रही हूं तो वो नीचे आ रहा है अर्थ के gravitational force की वजह से। जब मैंने दोनों ही मास इतने बड़े लिए तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन देख लो मेरे पास कितनी ज्यादा आई है ना। तो यही रीजन है ग्रेविटेशन फोर्स की वजह से ही जो मून है वो अर्थ के अराउंड रिवॉल्व करता है, जो सैटेलाइट्स हैं वो प्लैनेट्स के अराउंड मूव करते हैं। क्यों? क्योंकि सर्कुलर मोशन में मूव कराने के लिए हमें सेंट्रीपिटल फोर्स की जरूरत होती है, और वो सेंट्रीपिटल फोर्स कौन प्रोवाइड करता है यहाँ पे? Gravitational force. Gravitational force ही है जो सेंट्रीपिटल फोर्स प्रोवाइड करता है, और जो सैटेलाइट्स हैं वो प्लैनेट्स के अराउंड मूव करते हैं। जो अर्थ है सन के अराउंड मूव करती है, मून अर्थ के अराउंड मूव करता है, that is just due to because of gravitational force. Clear है? अच्छे से देख लो इस टॉपिक को। जिन्होंने पहले वाली वीडियो नहीं देखी प्लीज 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 पहले वो देखो, तभी आपको ये आज की वीडियो समझ आएगी, नहीं तो नहीं आएगी, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट हम करेंगे कि न्यूटन का जो थर्ड लॉ था और ग्रेविटेशन था वो कैसे आपस में कनेक्टेड है, ठीक है। और क्या पढ़ेंगे अभी अभी इस चैप्टर में, फ्री फॉल बॉडी पढ़ेंगे क्या होती है, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी पढ़ेंगे। न्यूटन ने जो 3 लॉ दिए थे मोशन के, वो ग्रेविटेशन वाली जो इक्वेशंस हैं, जो इक्वेशंस हमने मोशन वाले चैप्टर में पढ़ी थी 3, वो हम इसमें भी पढ़ेंगे, बट वो ग्रेविटेशन फोर्स को लेके पढ़ेंगे, ठीक है। और मास पढ़ेंगे, वेट पढ़ेंगे, डिफरेंस पढ़ेंगे उनके बीच, तो अभी है काफी। तो आप तब तक मेरे ये दोनों लेक्चर्स को अच्छे से देख लो। अगर आपको वीडियोस अच्छी लगती हैं तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करो। नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करना कभी मत भूलना, मैं हमेशा कहती हूँ, ताकि जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करती हूँ तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए, ठीक है। और सब्सक्राइब जिन्होंने अभी तक नहीं किया है प्लीज सब्सक्राइब कर दो चैनल को, और प्लीज अपना प्यार, जैसे आप आज तक मुझे 7th month में देखते आए हो, 4 अप्रैल को मैंने अपना ये चैनल स्टार्ट किया था, तो 7th month complete, 7 month हो गए हैं चैनल को, 4 नवंबर को हो जाएंगे 7 मंथ्स। तो 7 मंथ्स में आपने मुझे जितना प्यार दिया, ऐसे ही वो प्यार मुझे आगे भी देते रहिएगा, ठीक है। और अपने फ्रेंड्स के साथ मेरी वीडियोस को शेयर कीजिए, ठीक है। उन्हें भी कहिए अगर आपको अच्छी लग रही है वीडियोस की भी, आप लोग भी देखो, आपको भी सीखने को मिलेगा। और अभी तक स्कूल्स नहीं खुले हैं तो आप मेरी वीडियोस का बेनिफिट उठा सकते हैं बहुत अच्छे से, है ना। तो अपनी प्रॉब्लम्स भी आप मेरे से शेयर कर सकते हैं कमेंट बॉक्स में, मैं रिप्लाई करूंगी ज़रूर। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you so much again, thanks for watching.